हाई एवरिबडी मैं कुरुष नंग्सु आप सब का स्वागत कर रहा हूं इस स्टाडी प्लाथ्थम स्टाडी स्टाट में आज हम क्लास 10th cbse ncrt के एक्जम्पल लगा 9 को सर्फ करें आपको प्रूब करना है रूट3 इसे पहले मैं प्रूब कर चुका हूं रूट2 इसे इरेश्नल न में तो अगारी समझ में राना चाहिए या अच्छिन नम्बर कि बिटे हैं और एक सोमाज में चाहिए इस्थना नंबर कि है 50 2 मुझा फ्रीइव एक सम्मज में आना चाहिए involving माई फ्रैक्सर में लिख सकते हैं सिसका मतलब पी की स्ब्रूइब और इस्थेना नंबर जोकर इसका आप फ्ड ट्रीइन enfin non die क्या है अगर स्क्राइब कर रहा है तो यह को भी दिवाइड कर रहा है यह आपका थर्म 1.3 यह भी मैं आपको समझा चुटा हूँ विडियो के मांथ्यम से तो चाले है रूट 3 एक इसको प्रूब करेंगे और जैसा ही रूट 2 को हमने जब प्रूब किया था क्या था कि इसी तरह हम रूट 3 को लेट कर लएगे एक रेस्नाल नमबर ठीक है और हम जो मैं आजूं कर रहे हैं अगर ओफर्स हो जाए तो जो हमको गीवेन प्रूब करने के लिए और प्रूब हो जाएगा ठीक है तो मैं लेट करना हूँ यह आजूं लिख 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 तो रूट 3 को ऐसा रस्नाल करने तो अगर कोई भी नमबर रस्नाल नमबर है तो आप इसको कॉंडूशीत प्रकार का लिख सकता हूँ प्रकार को फार्री और प्रकार के लिख हो यह तो आपका मालूम है, where q is nautical, और integers क्या है? अगर आपको याद नहीं, तो मेरा पेहना वाला विडियों रियल लंबर के अदर देख लेजिए fundamental, आपको समझना जाएगा, a rational number, a rational number, a rational number, integers, all numbers, ठीके? अगर p by q को मैंने लेख लिया, इसे, आपकोई क्या कर साकता हम? Suppose, p and q have common factor other than one मैंने क्या मालिया? p q का कोई और का factor है जो कि common factor other than one then, we divide it by its common factor मैंने क्या लिटा? मैंने माल लेकि p q का कोई और एक factor है जो q1 1 तो सभी number में common factor रहता है लेकिन और एक ही एक factor है अगर कोई दोनों में common factor अगर कोई दोनों में common factor और इस number में डिवैड़ कर दे तो और number co prime हो जाता है तो co prime क्या ही देखिए co prime देखिए एगर 4 & 3 को माल लेजिए इन दोनों में देखिए factor दोनों में common क्या है 1 के सिबार आपका कोई भी factor common नहीं मिलेगा 4 & 3 के अदर इसका मतलब 4 & 3 को प्राइम है ठीक है 3 & 5 इन दोनों के अंदर भी आपको 1 के सिबा और कोई भी factor नहीं मिलेगा 3 & 5 के अदर तो यह भी को प्राइम है तो को प्राइम का मतलब है जिस दोनों नंबर के अंदर 1 के सिबार कोई भी common factor नहीं है उसको हम को प्राइम कहते है तो वही मैं कह रहा हूं अगर कोई fraction मान लिग जिए 12 by 36 ठीक है ना 12 by 36 है और 12 और 36 में common क्या है 12 है दोनों में 12 दोनों में common है 12 को मैं दोनों में डिवाइड करूं 12 को 12 में डिवाइड करूं तो 1 12 को 36 में डिवाइड करूं तो 3 1 by 3 1 by 3 यह क्या है 1 and 3 के अंदर कोई common factor है क्या नहीं है अलि 1 है इसका मतलब 1 and 3 कोप्राइम है मतलब क्या है कोई भी अगर fraction है और इस दोनों में 1 केसी बाइड कोई common factor है और दोनों common factor को मैं डिवाइड कर दूं तो ओ प्राइम में convert हो जाता है इसका मतलब P by Q तो 1 था क्या है इसके कोप्राइम नहीं था और मैंने क्या इस P and Q के number में कोई common factor था और इस common factor और इस दोनों के अंदर मैं डिवाइड करकर इसको प्राइम में convert कर दिया तो मैंने अब लिख सकता हूँ root 3 equal to जो convert हो जाए 12 by 13 जैसे convert होकर क्या हो गया 1 by 3 है इस P by Q यह तो कौन सी number है मालूम नहीं क्योंकि यह अग्यात number है P and Q तो मैं कुछ भी नमर मालू जैसे कि आप माल लाग सकते हैं A by B यह M by N T by P जो आपको मन करा है इसे माल लीजे कोई दिकर नहीं ठीक है तो मैंने माल लिया A by P ठीक है R by S जो आपको मन करे वो माल लीजे तो A by B क्या है मैंने बता है कि अपको डिभाड़ी करदेंगे तो यह को प्राइम में कर्वट हो जेगा मतलब A, N, B, R, को प्राइम यहीं से आपका प्रूव करने का प्रत्विया शुरू हो गया हमने A, B को प्राइम मन लिया और हम अगर दिखा देगे कि अगर प्राइम नहीं हो सकता तो यह हमारा जो आजम समों का फॉल्स हो जेगा ठीके और प्रूव हो जेगा रूट 3 इचे इस नानलबो तो चालिए मैंने इसको तो क्राइम मन लिया अब रूट 3 को में स्क्वार इं करदेगा बहुत साइड में अगर स्क्वायर करेंगे बहुत साइड में ठीके तो डिक की हो जाथा रूट 3 क्योस्प्वाय में स्क्क powered 13 तो रूट 3 क्या हो जाएगा 3 रूट 2 इंटो रूट 2 क्या हो जागा 2 रूट 5 इंटो रूट 5 क्या हो जांगा 5 मत्र刑 ब कोई भी रूट से और सी जी स्टेप इस प्रकार का लिख सकता हूं इस को मैं इस परकार oldacies ुदि है इसा लिख सकता ह्व कोई भूलने में तो दिखेंगे इसको मिन्स अते नाघेंगे तो इसमीर दिख रहा है यह सब्सक्राइब करके यह सब्सक्राइब आप जिर? अलिकी एक ही। feat is before aAA A को से लिपन चाहिए लिख साथभू, यह सब्सक्राइब को पी डिवाइड करें तो एक को भी पी डिवाइड करें मतलब अगर 9 को 3 डिवाइड कर रहा है तो 9 का अगर वह स्थ्राइब हो जिए इसका रूट बार क्या हो जगा थी और थी को भी टिवैड़ करेगा तो वही बात मैंने लिग दिया। इन करका राक थीर नोट में ने लिग दिया। अब ये विटा रहा है, ठीकिए, स्क्रीन शट लेजे विटा रहा है, देखिए, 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 मैं अब लिख सकता हम, A equal to 3C, C क्या है, एनी इंटेजर, ठीकिए, अगर मैं कुँँ, 3Divides, 36, मैं इसको इस प्रकार का लेक्षर थांग, 3 into 12, 12 क्या है, इदर, C है, ठीकिए, वही बात, मैंने क्यों 3C ले रहा हूं, क्योंकि मुझे, A तो मैंने दिखा दिया, एक इसका फेक्टर है, और B को भी एक फेक्टर दिखाने है, ठीकिए, इसलिए मैंने 3C है, क्यों इं तो इसको पूट करना कहां पर, equation 1 में, तो वही करेंगे, put the value of A in equation 1, equation 1 में put करेंगे, equation 1 क्या है, B square, तो लिख देंगे, स्क्रेक इस प्लेस में 3C square लिखे लेगे, 3C square क्या हो जागा, 9C square, ये तो अपसमेद में जाएगा, by 3, अब क्या हो जाएगा, B square, ये तो विभार कर देंगे, अगर 3 में, 3 में, to 3 हो जाएगा, ठीकिए, तो मैं धरेक्त लिख लेख लेँ, ये क्या हो जाएगा, 3C square, ये आप अब देखिए आपको क्या दीख रहा है विश्क्वर को 3 divided कर रहा है तो आप वही बात लिखेंगे कि 3 divided कर रहा है अगर 3 divided यह बीस फ्रिक्राने तो अब व्योसलित भी डिवाइट विपको क्यों कि ति हिर देंगे को अगर श्वाय को तो पी डिवाइट कर रहा है तो एक और बात मैं बता रहा हूं बार बार ठीक है तो मैं लिख दे फेरों 1.3 के उनुशार और आप देखिए आपने A और B को क्या माना था आप देखिए रहे हैं कि एक एक फेक्टर एक और बीक फेक्टर थी इसका मतलब दो तो फेक्टर मिल गया है इसका मतलब आप जो अजुशन के थे और फॉल्स हो गया अब आप लिख सकते हैं आवार अजुशन कि एक और आप अजुशन A and B are co-prime co-prime now false I have constitution where we are co-prime false therefore क्या लिखेए लिखें जाए therefore therefore प्लेजनल नमबर ना इसला सब्स पेंगो को ये अपसी आप्रक्रुम नबर किसे फ्रूब करेंगे ठीक है उम्मीद है आपको यह वीडियो समझ में आ गया होगा अगर आया है तो लाइक शेर हैं सब्सक्राइब कर दिया थे